हेलो एवरीवन, तो चलिए आज मंडे है, संडे को जो टेस्ट हुआ था एसआई का, उसका पेपर को हम सॉल्व करेंगे कि किस तरह का लेवल आया था। इस बार का जो लेवल था संडे का बहुत अच्छा खासा लेवल था और प्रिपरेशन भी जो किए थे हमने, आपको मैंने सिलेबस से पहले से बता दिया कि किस तरह संपूर्ण अध्ययन चल रहा है, जिसमें आपका पूरा इंडियन, छत्तीसगढ़ और करंट अफेयर सभी जो है कवर अप कर रहे हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं कि किस टाइप का क्वेश्चन आया हुआ था। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था, एलोरा में जो गुफाएं हैं और शैलकृत जो मंदिर है वो किन किस चीज़ का है? तो एलोरा में गुफा और शैलकृत मंदिर है बौद्धों के हैं या बौद्ध या जैनों के हैं या हिंदू जैनों के हैं या हिंदू बौद्ध और जैनों तीनों के हैं। तो ये क्वेश्चन भी पूछा गया था शायद किसी एग्जाम में। तो एलोरा में जो गुफाएं हैं तो सही आंसर लिया है इसका डी, वहाँ पे हिंदू बौद्ध और जैन तीनों की गुफाएं जो हैं शैलकृत वहाँ पे बने हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? पहला हड़प्पा संस्कृति से, पश्चिम भारत की ताम्रपाषाण संस्कृति से, वैदिक संहिता से या चांदी की आहत सिक्काएं से। तो भारत में चांदी की उपलब्धता जो है हड़प्पा संस्कृति, जो हड़प्पा संस्कृति ना वहाँ से प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। नेक्स्ट देखते हैं, बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ था इस बार। बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर क्या देखने को मिलता है? इसमें सर्वाधिक मौलिक अंतर हमको देवी देवताओं की पूजा में देखने को मिलता है दोनों में। ठीक है, तो मैं सीधा जो जो क्वेश्चन पढ़ के आंसर बताते जाऊंगा। अकबर कालीन सैन्य व्यवस्था किस आधारित थी? जो सैन्य व्यवस्था थी वो आधारित थी किसमें? उस समय जो सैन्य व्यवस्था आधारित थी कहाँ? उस समय मनसबदारी सैन्य व्यवस्था जो है आधारित थी, उस समय मनसबदारी व्यवस्था जो है प्रचलित हुआ करती थी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने बिहार के कई नगरों को प्रभावित किया। बिहार के विभिन्न नगरों में विद्रोह के विस्फोट का सही क्रम बताइए बोला है। तो इसका सही क्रम क्या है? जगदीशपुर, पटना, रोहिणी और मुजफ्फरपुर, ये इसका सही क्रम है जो विस्फोट का हुआ था। तो सही आंसर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं छठवां। अब यहाँ पे बोला निम्नलिखित में से किसका सुमेलित नहीं है। देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन दिया था कि लॉर्ड कॉर्नवालिस का समय जो है स्थायी बंदोबस्त था, बिल्कुल सही है। यहाँ पे क्वेश्चन को पढ़ना है, सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो कॉर्नवालिस ने स्थायी बंदोबस्त, ठीक है बिल्कुल सही है। लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि, बिल्कुल ये भी सही है। लॉर्ड डलहौजी व्यापगत का सिद्धांत बिल्कुल सही दिया था। ये तीनों एकदम परफेक्ट है। जो सुमेलित नहीं है वो है लॉर्ड कैनिंग, जो उच्चतम निष्क्रियता, ये गलत है। तो हमारा अगर सुमेलित नहीं है तो देखेंगे तो इसका सही आंसर होगा डी। ठीक है, लॉर्ड कैनिंग ने उच्चतम निष्क्रियता का सिद्धांत नहीं दिया था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं सातवां, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों की मृत्यु उसके कार्यकाल के दौरान हुई थी। बहुत अच्छा है, जब कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं ना तो स्टार्टिंग में ही हम ये चीज़ चैप्टर पढ़ते हैं तो आंख मूंद के जाकिर हुसैन और फखरुद्दीन अली अहमद, इन दोनों के कार्यकाल के दौरान ही मृत्यु हो गई थी। तो सही उत्तर है ए और सी। ए और सी किसमें है? सी में।
ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय में तथा न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है जब, कब? जब न्यायालय के किसी भी सत्र के लिए न्यायाधीशों की गणपूर्ति नहीं होती है। देखिए स्पेशली लिखा है कि सर्वोच्च न्यायालय में तथा न्यायाधीशों की नियुक्ति कब करते हैं? जब न्यायालय के सत्र के लिए न्यायाधीशों की गणपूर्ति नहीं होती। तो सही आंसर है बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में यह उपबंध है कि, क्या का उपबंध है वो देख लेते हैं। पहला ऑप्शन दिया है प्रत्येक राज्य की विधानसभा 450 से अधिक सदस्यों से मिलकर बनेगी जो राज्य के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचित चुने जाएंगे। बिल्कुल गलत है ये, बिल्कुल गलत। ठीक, नेक्स्ट क्या लिखा है, कोई व्यक्ति किसी राज्य की विधानसभा के किसी स्थान को भरने के लिए चुने जाने की अर्हित नहीं होगा यदि उसकी आयु 25 वर्ष से कम हो। बिल्कुल सही है, उसकी अगर आयु 25 वर्ष से कम है तो नहीं होगी। तो बिल्कुल सही आंसर क्या होगा, टू बी। इसमें से सही को चॉइस करने बोला, कौन सा सही है, सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन ये भी दिया हुआ था। संविधान में प्रधानमंत्री के विषय में कुछ उल्लेखित बताया गया है, कहाँ कहाँ? ये मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष होता है, बिल्कुल सही है। वह संसद का सदस्य होगा, बिल्कुल सही। अब संसद जो है लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति से मिलकर बनता है, तो ये तो आना ही नहीं चाहिए क्योंकि इसी में इंक्लूड होता है। एक और दो सही है, एक और दो किस में है, इसमें, तो सही आंसर इन्होंने बी लिया हुआ है। नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी अच्छा दिया है। कॉन्स्टिट्यूशन का जितना क्वेश्चन है बहुत अच्छा दिया हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद 12 में परिभाषित है राज्य शब्द में शामिल नहीं है? अब याद रखना है इसमें शामिल कौन सा है ये देखना है, इसमें शामिल कौन कौन सा, इसमें बहुत अच्छा है, देखो कंफ्यूजन होता है। देखो इसमें शामिल किया गया है संसद, राज्य की विधानमंडल, और देखो याद रखना एक चीज कि राज्य की परिभाषा जब उसमें दिया गया है ना तो न्यायपालिका कहीं भी नहीं देखने को मिलता, तो जहां जहां न्यायपालिका रहेगा उसको आपको काटना है, उसके बाद बाकी जो चीज़ है वही आंसर होता है। ठीक है, ये देखो स्थानीय राज्य की कार्यपालिका, समस्त स्थानीय, तो यहाँ पे शामिल नहीं किया गया है न्यायपालिका, राज्य हो या संघीय न्यायपालिका, तो थर्ड और फोर्थ जो है शामिल नहीं है, तो सही आंसर है क्या, बी। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। जितना भी पेपर होने वाला है, चाहे प्यून का पेपर हो, आने वाला है अभी कुछ दिन में स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस का एग्जाम होने वाला है, उसका मैं पूरा जो जो बंदे अगर स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस के एग्जाम के तैयारी तो उसके लिए मैं क्वेश्चन पूरा एक जो नॉन टेक का पूरा क्वेश्चन को एक मैं लाने वाला हूँ, ताकि हम उसमें अच्छे से सॉल्व करके उस दिन का पेपर सॉल्व कर सकें। उसका भी पेपर रिव्यू मैं करूँगा। ठीक है, संडे को पेपर होने वाला है 28 तारीख को। चलिए देखते हैं, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण संबंधित है। अब ये पूछा भारत में जो आर्थिक सर्वेक्षण जो संबंधित है वो कौन जो है, economic survey of India is related पूछ रहा है। आर्थिक सर्वेक्षण कौन करता है, मतलब कौन रिलीज करता है, ये करता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, वित्त मंत्रालय द्वारा जो है ये भारत का आर्थिक सर्वेक्षण निकाला जाता है। तो सही आंसर है सी। नेक्स्ट, भारत सरकार द्वारा ग्रामीण वित्त, बार बार क्वेश्चन, नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी, ये बार बार पूछा है, गलत नहीं करना है, गलत कंफ्यूजन बहुत होता है, तो याद रखना उन्नीस सौ बयासी में नाबार्ड की स्थापना की गई थी, उन्नीस सौ बयासी, इसको रट लीजिए, बहुत बार पूछा जा रहा है। तो सही आंसर है ए, उन्नीस सौ बयासी। ठीक है, इस बार आपको जो पेपर मिलेगा उसमें मैंने रेड से सही जो जो जितना आंसर है आपको आंसर की, की जरूरत नहीं पड़ेगा। ठीक है, देखिए इस तरह मैंने जो जो सही आंसर है उसका मैंने टिक लगा दिया था इसमें। ठीक है, तो आपको जो पीडीएफ मिलेगा उसमें सही आंसर पूरा लगा हुआ है। अर्थव्यवस्था के संबंध में बीओपी का अर्थ क्या है? बकाया भुगतान, मूल्य संतुलन, भुगतान का बिल या भुगतान संतुलन। इसका अर्थ होता है bill of payment, balance of payment, full form है बैलेंस ऑफ पेमेंट। ठीक है, तो सही आंसर है डी। अब राजकोषीय घाटे को परिभाषित करना है, राजकोषीय घाटे को परिभाषित करना, तो राजकोषीय घाटा कैसे होगा? कुल कितना हुआ है, कुल कितना खर्चा हुआ है और कुल कितना, देखो बहुत सिंपल है, अगर राजकोषीय घाटा निकालना है तो क्या होता है, आपने कुल कितना, भाई आपके पास कितना पैसा आपने खर्चा किया, कितना प्राप्ति हुई, उसमें से कितना खर्चा हुआ निकालोगे ना तो राजकोषीय घाटा निकल। तो ऑप्शन एक ही बार में इसको पढ़ते ही सरकार द्वारा लिया गया ऋण को छोड़कर, तो आपको एक ही बार में पता है, सही आंसर है ए। ठीक है, सही आंसर है ए। और चलिए नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय आय, यहाँ पे पूछा है राष्ट्रीय आय है राजकीय वार्षिक राजस्व, शासकीय वार्षिक राजस्व है, बजट अनुमान है, सर्वाधिक कारोबार है या उपरोक्त में से, तो इनमें से कोई भी राष्ट्रीय आय को नहीं बताता, इसका यही डी लिया गया है आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, ये कुछ साइंस से क्वेश्चन बनाया गया है। 220 वोल्ट जनरेटर के एक बल्ब जुड़ा है, धारा 0.5 ए, तो बल्ब की शक्ति है, इसका सही आंसर इन्होंने लिया है 110 वोल्ट। इसका अगर किसी को सॉल्यूशन बनता है तो बिल्कुल कमेंट में सॉल्यूशन फॉर्मूला के साथ में बताइए कमेंट करके। तीनों ने सही आंसर लिया है 110 वोल्ट। नेक्स्ट देखते हैं, भारी जल है एक प्रकार के, क्या है भारी जल? एक प्रकार का याद रखना वो होता है मॉडरेटर, मॉडरेटर मतलब मंदक, क्या होता है भारी जल एक तरह का मंदक होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में स्थित सबसे प्राचीनतम समूह की चट्टानें। अब आता है जियोग्राफी, इंडियन जियोग्राफी का बेसिक क्वेश्चन यहाँ से कि भारत में जो स्थित है प्राचीनतम समूह, हम सबसे पहले देखते हैं आर्कियन शैल समूह, फिर धीरे धीरे बढ़ता है, तो सबसे प्राचीनतम है आर्कियन तंत्र, आर्कियन शैल समूह। ठीक है, नेक्स्ट, नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है? बार बार क्वेश्चन है, अमरकंटक मध्य प्रदेश से हुआ है, बहुत इजी क्वेश्चन था जियोग्राफी का। रायपुर षड्यंत्र, छत्तीसगढ़ का क्वेश्चन दे दिया है, रायपुर षड्यंत्र के इसके प्रमुख नायक कौन थे? इसको बार बार हम जब इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं तो परसराम सोनी। कौन थे रायपुर षड्यंत्र केस के? परसराम सोनी। रघुनंदन सिग्रोल आपको पता है दुर्ग कचहरी से संबंधित है ये परसराम सोनी, रायपुर षड्यंत्र केस। अब आता है यहाँ पे लिखा है उन सूरत कांग्रेस 1907 में छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किसने किया था? बहुत इजी, ये भी सूरत 1905 से चालू होता है तो कांग्रेस दो भागों में बढ़ता है, तो इसका सही आंसर लिया इन्होंने सुंदरलाल शर्मा।
सुंदरलाल शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है, दक्षिण कौशल के राजा को समुद्रगुप्त, कौन से राजा को समुद्रगुप्त ने हराया था? देखिए आपको छत्तीसगढ़ का नक्शा जब बनाएंगे ना तो अच्छे से याद रहेगा। ये था समुद्रगुप्त का, जब आप डायग्राम से पढ़ोगे ना तो समुद्रगुप्त था, यहाँ पे क्या था, वकावट वंश के राजा महेंद्र सेन थे और नलवंशी राजा वैज्ञराज। तो कौन दक्षिण कौशल, ये दक्षिण क्षेत्र था, दंडकारण्य क्षेत्र ये था, दक्षिण कौशल ये था, तो इसके महेंद्र सिंह को हराया था। सही आंसर है ए। अब ये देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन दिया था ये। अब इसको हम जो है क्रम से जमाते हैं। देखिए सबसे पहले पलरकोट का विद्रोह हुआ था किसके नेतृत्व में? पलरकोट का विद्रोह हुआ था गेंद सिंह के नेतृत्व में। तो ए का फोर्थ किस में है, जिसमें होगा टिक लगाइए, ए का फोर्थ है इसमें, तो सही आंसर सी। उसके बाद ऑटोमेटिक आप जमा सकते हैं। पलरकोट का विद्रोह हुआ था गेंद सिंह के नेतृत्व में, ठीक है, थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ। पलरकोट का विद्रोह हुआ था गेंद सिंह के नेतृत्व में, ठीक है। और क्या है, बरगढ़, बरगढ़ का विद्रोह हुआ था अजीत सिंह के नेतृत्व में। तारापुर का विद्रोह हुआ था दलगंजन सिंह के नेतृत्व में और मेरिया विद्रोह हुआ था हिडम्बा मांझी। तो बहुत ही अच्छा है, अगर एक भी अगर अच्छे से अगर याद है तो आप ठीक लगाएंगे ना तो सही आंसर बन जाता है। ये देखिए ग्राम पंचायत के विषय में क्या सही नहीं है पूछा है, तो क्या सही नहीं है वो चीज़ को आपको बताना है। तो इसलिए आप पंचायती राज जब पढ़े रहेंगे ना तो अच्छे से याद रहता है। ग्राम पंचायत में अधिकतम बीस पंच हो सकते हैं, बिल्कुल सही हो सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या लिखा है, ग्राम पंचायत में यदि पंद्रह पंच निर्वाचित है तो पांच, बिल्कुल गलत, इसमें कोई पंच मनोनीत नहीं होते, सभी का वोटिंग होता है, तो ये सही नहीं है। तो ये बिल्कुल ये सही ऑप्शन अगर सही लेंगे तो ये है। जनपद पंचायत का अध्यक्ष पांच पंचों को नामित करता है, ये भी सही नहीं है। ग्राम पंचायत में दस पंच हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं भाई, दस से बीस ऐसा हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, पंचों के निर्वाचन में समान मत आने पर लॉट, बिल्कुल सही है ये। मनोनीत सदस्य बैठक में भाग लेते हैं और मतदान करते हैं, बिल्कुल गलत है ये। तो second third six, second third six, तो इसका सही आंसर लिया है सी, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा के सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करता है? देखिए नॉर्मली अगर जगह देखते हैं तो क्या करता है, सरपंच करता है, सरपंच नहीं तो उप सरपंच रहता है, अगर उप सरपंच नहीं तो उनमें से जो क्या बोलते हैं जितने उपस्थित रहते हैं उनमें से एक को चॉइस कर लेते हैं सभी, ठीक है। अगर ये अनुसूचित जनजाति क्षेत्र है तो ऑप्शन सीधा यही बताएगा, अगर ये अनुसूचित जनजाति क्षेत्र है तो वहाँ ग्राम सभा के सम्मेलन के लिए उसी अनुसूचित जनजाति क्षेत्र के सदस्य को चुना जाएगा। तो सही आंसर क्या होगा, डी। नेक्स्ट, पंचायत राज क्रियाकलापों में निम्नलिखित, बहुत ईजी है, जब पंचायती राज करते हैं ना तो इसको याद रखने का आपको बैग्स लिखना है, बैग, इसको क्रम से जमाना है। बोला बलवंत राय मेहता समिति, अशोक राय मेहता समिति, जीवी के राव समिति और लक्ष्मीमल सिंघवी। तो आप ये जो है ऑटोमेटिक क्रम से जमा, अगर ये याद रहेगा तो आप इसमें देखेंगे लाइन से ये जमा हुआ है। तो वन टू थ्री फोर किस में देख लेते हैं, सी आंसर वन टू थ्री फोर। कुछ इस तरह ट्रिक्स आपको याद रखना है जिससे आप एक ही बार में टिक कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ में नगरीय निकाय के चुनाव निम्नलिखित में से किस प्राधिकरण द्वारा कराए जाते हैं? देखो छत, भाई छत्तीसगढ़ में जो नगरीय निकाय चुनाव तो राज्य निर्वाचन आयोग ही कराएगा ना, भारत तो निर्वाचन नहीं कराएगा, तो स्टेट इलेक्शन कमीशन ही जो है नगरीय निकाय को चुनाव को करवाता है। नेक्स्ट देखते हैं, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ की साक्षरता दर कितनी प्रतिशत है? देखिए साक्षरता दर है 70%, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, 2011 की जनगणना छत्तीसगढ़ का लिंगानुपात, लिंग अनुपात पूछा है, तो इसका लिंगानुपात है 975। मैं जल्दबाजी में 991 टिक लगा के आया था जो कि गलत है, तो इसका सही आंसर इन्होंने 975 लिया है, इसलिए क्वेश्चन को दो बार पढ़ना है। एनटीपीसी के सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थापित की जा रही है? ये हमारे रायपुर के नवा रायपुर में स्थापित की जा रही है एनटीपीसी के सहयोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ राज्य के किस भाग में गोंडवाना युगीन शेष, देखो आप छत्तीसगढ़ का जब डायग्राम बनाएंगे ना तो ये हम जो है प्राकृतिक के बारे में देखते हैं, तो ये जो है पूर्वी बघेलखंड का हिस्सा रहता है, दक्कन ट्रैप का हिस्सा आता है, ये महानदी बेसिन है, और ये आता है दंडकारण्य का क्षेत्र बोलते हैं। तो क्वेश्चन ये पूछा है गोंडवाना, भाई जो पूर्वी बघेलखंड का हिस्सा है पूरा कोयला भरा होता है, ये गोंडवाना सेल क्रम का मिलता है, और ये जो दक्कन ट्रैप यहाँ बॉक्साइट मिलता है, और जो चूना पत्थर है वो महानदी बेसिन में मिलता है, और नीचे साइड में लौह, जो लौह के कण होते हैं धारवाड़ बोलते हैं ना, वो यहाँ है। तो गोंडवाना युगीन कहाँ है? पूर्वी बघेलखंड के हिस्से में। डी आंसर इसका सही है। नेक्स्ट देखते हैं, क्या छत्तीसगढ़ में वर्षा का वितरण पर्वतों की स्थिति के द्वारा प्रभावित होता है? बिल्कुल हाँ, पर्वतों के द्वारा ही हमारे यहाँ प्रभावित होता है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ से होकर कौन सी रेखा गुजरती है? बार बार पूछा जाता है, कर्क रेखा होकर गुजरती है। छत्तीसगढ़ में तीन राज्य ऐसे पढ़े हैं ना, तो बलरामपुर, सूरजपुर और कोरिया, तीन जिलों से कर्क रेखा होकर गुजरती है। तो सही आंसर क्या होगा? बी, कर्क रेखा। बहुत ईजी क्वेश्चन था ये। बस्तर के पठार में पाई जाने वाली मिट्टी, मिट्टी की स्थानीय नाम को उच्च से निम्न की ओर लिखना है। तो बस्तर में क्या आता है? मरहान, टिकरा, माल गवार। अच्छे से याद रखेंगे तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। एक जो है हम ऊपर ले जाते हैं और एक नीचे ले जाते हैं, तो याद रखना क्वेश्चन को अच्छे से। यहाँ पे दो तरह से पूछा जाता है, टिकरा, माल, मरहान, गवार, ऐसा बहुत सारा रहता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना है। छत्तीसगढ़ में लाल दोमट मिट्टी का विस्तार कहाँ को देख, कहाँ देखने को मिलता है? तो छत्तीसगढ़ में लाल दोमट मिट्टी जो है अधिकतर हमको सुकमा और दंतेवाड़ा क्षेत्रों में देखने को मिलती है लाल दोमट मिट्टी। ठीक है, next option, next question, Gadiya पहाड़। ये गड़िया पहाड़ बार बार पूछा जाता है। गड़िया महोत्सव कहाँ मनाते हैं? कांकेर जिला में गड़िया महोत्सव मनाया जाता है, गड़िया पहाड़ वहीं स्थित है। केलो परियोजना से किस जिले को सिंचाई सुविधा का लाभ मिलेगा? केलो परियोजना जो है कहाँ? रायगढ़ से बनती है, तो रायगढ़ के इस साइड में है जांजगीर चांपा, तो और ऊपर में है जशपुर। ठीक है, तो भाई जब रायगढ़ से निकलती है तो ये पूरा क्षेत्रों को प्रभावित करती है, मतलब सिंचाई सुविधा का लाभ लेती है, क्योंकि इधर से निकल ऊपर तो नहीं जाएगी। तो सही आंसर होगा रायगढ़ और जांजगीर चांपा, जशपुर तो हो ही नहीं सकता, इसलिए काट देना है। तो सही आंसर है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सी नदी जिसे छत्तीसगढ़ में पहले चित्रोत्पला के नाम से जानते हैं? बार बार हम जो है नदी पढ़ते हैं, महानदी, चित्रोत्पला के नाम से जानते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन दिया था। साराडीह बैराज किस नदी पे बनाया गया? ऑफ कोर्स इसको जो महानदी के बारे में पढ़ा होगा वो पूरा एक एक बारे में लगाएगा महानदी पे।
ठीक है, साराडीह बैराज है महानदी पे है। किस जिले में सुतिया पाट परियोजना, ये थोड़ा पढ़ने में पढ़ा तो थोड़ा डाउट लगा लेकिन सही ठीक लगा है। ये सुतिया पाट बना है कवर्धा क्षेत्र में, जो मैकल श्रेणी का हिस्सा है ना, वहाँ पे है सुतिया पाट परियोजना स्थित है। ये देखिए, अब सही जोड़ी बनाना है, फिर से सुमेलित करना है बोल रहा है। ईब नदी कहाँ से निकली है, कौन सी पहाड़ी से निकली है, हसदो नदी कहाँ है, रिहंद नदी कहाँ है, अरपा नदी। अगर आपने एक चीज़ भी अगर अच्छे से ध्यान दिया होगा तो आप एक एक बार में बनेगा। जैसे मुझे एक बार में याद आया कि रिहंद नदी जो है कहाँ से निकलती है, सरगुजा के मतरिंगा बोलते हैं, छुरी मतरिंगा की पहाड़ी से। तो थर्ड का डी किस में है, अगर बाकी आप नहीं आता तो थर्ड का डी किस में है, ये देखिए थर्ड का डी है इसमें, और किसी में दिख रहा है क्या, नहीं, तो सही आंसर होगा ए। अब मैं पूरा बता देता हूँ। ईब नदी निकली है खुर्जा की पहाड़ी, कहाँ है खुर्जा की पहाड़ी, रायगढ़ क्षेत्रों में देखने को मिलती है। हसदो नदी कोरिया क्षेत्रों में देखने को मिलती है, कैमूर श्रेणी, ठीक है। रिहंद बताया मतरिंगा की पहाड़ी, और अरपा खोडरा खोखसरा की पहाड़ी से, ठीक है। सही आंसर है इसका ए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। छत्तीसगढ़ में उद्यंती अभ्यारण्य की स्थापना कब की गई थी? छत्तीसगढ़ में उद्यंती अभ्यारण्य की स्थापना सन उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी, ठीक है। उन्नीस सौ बहत्तर वाला सबसे प्राचीन है सीता नदी, ठीक है। छत्तीसगढ़ में कौन से प्रमुख खनिज, इनमें से कौन सा खनिज हमारे यहाँ नहीं पाया जाता है? लोहा पाया जाता है, कोयला पाया जाता है, बॉक्साइट, ग्रेनाइट नहीं है। जब हम अभी बताए ना डायग्राम से, यहाँ पे कोयला है, बॉक्साइट है, चूना पत्थर है, लोहा है, ग्रेनाइट प्रमुख फसलों में हमारे प्रमुख फसल बोलता हूँ, खनिजों में नहीं आता ये। नगेसिया जनजाति मुख्य छत्तीसगढ़ के किन जिलों में पाई जाती है पूछा है। नगेसिया जनजाति छत्तीसगढ़ के मुख्यतः अगर देखें तो रायगढ़, सरगुजा और जशपुर क्षेत्रों में पाई जाती है, ठीक है। सही आंसर है डी। गोंड जनजाति में उस विवाह को क्या कहते हैं जिसमें विवाह से पूर्व वर वधु के यहाँ रहकर सेवा करती है? देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा दिखा, आंसर बहुत थोड़ा अब डेप्थ में पूछा गया है इसको, तो उसको बोलते हैं चरगिहा, चरगिहा, ठीक है। सही आंसर है D, sorry B, Chargiha. Next option 47 question में लिखा है दिए गए विकल्पों से सही कथन का चयन करना है। लक्ष्मण मंदिर सिरपुर में बिल्कुल सही है। सीताबेंगरा राम, सीताबेंगरा जो गुफा रामगढ़ में स्थित है बिल्कुल सही है। पाली मंदिर भगवान शिव से है, विक्रमादित्य बिल्कुल सही है, तो सही आंसर सभी सही है डी। नेक्स्ट, तुतुरिया क्यों प्रसिद्ध है? तुतुरिया वाल्मीकि आश्रम है। नेक्स्ट, पंचमुखी विकास कार्यक्रम किससे संबंधित है? एजुकेशन से संबंधित है, एजुकेशन क्वालिटी से, शिक्षा गुणवत्ता। जो करंट अफेयर पढ़ रहा होगा मेरे चैनल पे वो बिल्कुल जो है टिक लगाएगा। ये देखिए पिछले बार भी आया था जगदीप धनखड़, जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, मैं डेली कम्युनिटी पे डालते रहता हूँ करंट अफेयर, जो ग्रुप में जुड़ा होगा उसको मैं भेजते रहता हूँ जो भी बन रहे हैं। जैसे जगदीप धनखड़ हाल में ही उपराष्ट्रपति बने हैं, वे चौदहवें नंबर के हैं हमारे, ठीक है, चौदहवें नंबर के, और हमारे यहाँ के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो बनी है वो पंद्रहवीं नंबर की बनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाते हैं? देखिए कंप्यूटर से रिलेटेड है, दो दिसंबर, कंप्यूटर तो याद रखना है, कंप्यूटर चलाते हैं तो हम। नेक्स्ट, किसी भी प्रोग्राम में एग्जिस्ट करने के लिए हम जब क्लोज करते हैं ना, कोई फाइल बना रहता है, आपको शॉर्टकट की कैसे यूज़ करते हैं, तो अधिकतर सभी जो यूज़ करते होंगे अल्टर दबाते हैं और एफ फोर को क्लिक करते हैं, क्लोज हो जाता है। यही पूछा गया है, कल अल्टर दबा के एफ फोर दबाएंगे ना तो क्लोज हो जाता है, कोई भी फाइल रहेगा। ये बहुत क्वेश्चन बहुत ईजी है, जो कंप्यूटर नहीं चलाता और हल्का फुल्का चलाता है उसको भी पता होगा। जब हम वर्ड में टाइप करते रहते हैं या कहीं भी, तो जब हम दो के दो कीवर्ड के बीच में स्पेस देते हैं ना, तो स्पेस को जैसे ही क्लिक करते हैं तो गैप हो जाती है। यही लिखा है स्पेस बनाने के लिए की का उपयोग करते हैं, स्पेस, डी ऑप्शन सही है। एक वेब पेज का एक वर्ड जिसे क्लिक करने पर दूसरा डॉक्यूमेंट खुलता है, हम क्या है, एक पहले से एक वेब पेज है, दूसरा पेज लाते हैं, वो हाइपर लिंक करते हैं। सही आंसर है बी। निम्नलिखित में से कनेक्टिविटी का उदाहरण, कनेक्टिविटी किससे कनेक्ट होता है, इंटरनेट के माध्यम से कनेक्ट होता है, उदाहरण, ठीक है। नेक्स्ट, ऐसे डिवाइस है जिसका प्रयोग टेलीकम्युनिकेशन लाइनों पर डाटा ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है। क्या है भाई, डाटा ट्रांसमिट कैसे होगा, एक इंटरनेट के माध्यम से ही होगा ना, ड्राइव वाई पेज से तो नहीं होगा, मॉडेम के माध्यम से होता है, मॉडेम इंटरनेट कनेक्टिविटी देता है। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर डाटा स्टोर करने और गणनाएं करने के लिए नंबर सिस्टम क्या है, हम बार बार पढ़ते हैं बाइनरी नंबर सिस्टम, बाइनरी बोलते हैं ना, वही है। नेक्स्ट, निम्न में से विंडोज सेवन का सिस्टम आइकॉन नहीं है, नेटवर्क को ये सॉरी विंडोज सेवन का सिस्टम आइकॉन नहीं है पूछे, तो इसका सही आंसर क्या लिया है, इसका सही आंसर लिया है एम एस वर्ड। भाई उस एम ए तो वो ऑफिस वर्ड का है ना, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंडोज सेवन के उपयोग को जानने और कठिन सूचना प्राप्त करने के मदद आने कार्यों पर क्लिक करते हैं। कंट्रोल पैनल रहता है, जब भी हम कंप्यूटर में देखेंगे तो कंट्रोल पैनल क्लिक करोगे तो पूरी जानकारी आपको वहाँ से मिलती है। सी आंसर। बैंकिंग लेन देन में ई सी एस का अर्थ क्या होता है? ई सी एस का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक्स क्लियरिंग सर्विस। जब भी कोई चीज़ डला रहता है तो वही होता है electronics clearing service. Next question, हाल में ही देखिए करंट अफेयर अब बहुत अच्छा से दिया हुआ था, इस करंट अफेयर जो जो पढ़े ना बिल्कुल बनाएगा। हाल में ही किसे राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा प्रदान किया गया? आम आदमी पार्टी को अभी राज्य स्तरीय का दर्जा प्राप्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का बार बार मैंने इसको भी करंट अफेयर में जो हम एमसीक्यू डालते हैं ना उसमें डाला हुआ कि तैरता हुआ सौर संयंत्र बनाया गया है मध्य प्रदेश में। बहुत लोगों ने कमेंट भी मतलब कि टिक लगाया था, मैंने पोल सिस्टम लगाया था और कुछ कुछ ने कमेंट भी बताया था कि यहाँ बहुत बड़ा संयंत्र बना है, तो मध्य प्रदेश सही answer B. Next, chess olympiad में किसने भाग नहीं लिया था? कौन से देश? रूस ने भाग नहीं लिया था, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी तीनों ने लिया था, ठीक है। युवराज सिंह राजपूत छत्तीसगढ़ के किस खेल से संबंधित है? बॉक्सिंग, क्रिकेट, कैनिंग नहीं है, ये तीनों गलत दिया है, तो सही आंसर डी। नेक्स्ट, छत्तीसगढ़ को प्रधानमंत्री सड़क योजना के क्रियान्वयन हेतु प्रथम स्थान मिला है। करंट अफेयर जो पढ़ा होगा वो एक ही बार में टिक लगाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कुंभा भाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय में कौन से पाठ्यक्रम की शुरुआत की गई? यहाँ अब जो है पत्रकारिता, पहले तो पत्रकारिता में स्नातकोत्तर होता ही था, अब वहाँ पे फिल्म अध्ययन भी किया जाएगा। सही आंसर है सी।
अनाज से एथेनॉल निर्माण संयंत्र कहाँ नहीं है? देखो बेमेतरा है, जमीर में भी, कोंडागांव भी, कोरबा में नहीं है। ठीक है, सही आंसर है डी। बाईसवां वसुंधरा सम्मान जो कि छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा दिया जाती है, कब से प्रारंभ किया गया? जब छत्तीसगढ़ बना ना तो छत्तीसगढ़ के एक साल बाद 2001 से प्रारंभ किया गया इसको। नेक्स्ट, भारत के भूगर्भिक उत्पत्ति के विषय में ध्यान दीजिए। भूगर्भिक दृष्टिकोण से भारत दक्षिणी हिस्सा गोंडवाना लैंड का हिस्सा जो पृथ्वी के निर्माण काल से भूखंड के रूप में भूखंड के रूप में अस्तित्व आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट प्लीस्टोन युग में गंगा के मैदान में गुणवत्ता का निर्माण, वर्तमान काल में निचली गंगा के निर्माण। तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया है असत्य कथन को बताइए, तो इसका असत्य है फोर्थ डी। इसने क्या लिया है? अरे डी, ठीक है। अंडमान निकोबार के मुख्य फसल क्या है? अंडमान निकोबार की मुख्य फसल है चावल, वहाँ राइस है। ठीक है, नेक्स्ट, तो ये सत्तर क्वेश्चन जो है एसआई के क्वेश्चन में पूछा गया, तीस क्वेश्चन मैथमेटिक्स का, तो मैथमेटिक्स में नहीं करा रहा हूँ। ठीक है, I hope अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, और इसी तरह अब मैं CGPSC का क्वेश्चन भी अपलोड करने वाला हूँ, ताकि CGPSC का भी हम जो है क्वेश्चन को सॉल्व करके अपना प्रिपरेशन आने वाले जब जनवरी दिसंबर में पेपर होगा, जनवरी फरवरी में, तब हम ताकि पूरा तैयारी करके रख सकें। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें।